हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं icecream की एक बहुत ही शानदार और सरल रेसिपी, जिसको बोलते हैं Mango Icecream. दोस्तों, Mango Icecream जो कि खाने में बहुत टेस्टी होती है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। गर्मियों के टाइम पे आपको आम बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाएंगे और आप इससे बहुत ही आसानी से icecream बना सकते हो। तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Mango Icecream. आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने घर पर Mango Icecream किस तरह बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं Mango Icecream बनाना। तो icecream बनाने के लिए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पे आम लेंगे। यहाँ पे हमने तीन आम ले लिए हैं और इनको अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद हम इसको छील लेंगे। यहाँ पर चाकू की मदद से हमने इसका जो छिलका है उसको निकालना है और छीलते हुए हमें ध्यान रखना है कि इसका जो पल्प होगा वो ज़्यादा छिलके के साथ नहीं जाना चाहिए। तो आप देख सकते हो इस तरह से हमने इसको छीलना है और छीलने के बाद हमने सारे आम का पल्प ले लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने इस तरह से इसको छीलना है और एक एक करके हम सारे आम छील लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, हमने आम को इस तरह से छीलना है और छीलने के बाद हम इसका पल्प इस तरह से निकाल लेंगे। आप देख सकते हो हमने बीज को हटा के इसका जो सारा पल्प है वो निकाल देना है। तो इस तरह देखिए हमने यहाँ पे पल्प निकाल दिया है और इसके बाद अब हम इसको मिक्सी में पीस के बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने सारे पल्प को एक मिक्सी के जार में ले लिया है और उसमें हम थोड़ा सा शुगर ऐड करेंगे। यहाँ पे शुगर आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। हमने यहाँ पे तीन चम्मच शुगर ऐड कर दिया है और उसके बाद हम इसको मिक्सी में पीस के स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर देंगे। तो इस तरह से हमने मिक्सी में डालने के बाद इसको मिक्सी में पीसना है। आप देख सकते हो पीसने के बाद इसका जो पेस्ट है कुछ इस तरह से दिखेगा। हमारे पास स्मूथ प्यूरी बन के तैयार है और अब हम इसको icecream बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, हमने आम की जो प्यूरी बनाई थी वो तैयार हो चुकी है और उसके बाद हम icecream के लिए अब Cream को तैयार करेंगे। हमने यहाँ पे Cream ले ली है, जो नॉर्मल कुकिंग Cream होती है हम उसका यूज़ कर रहे हैं। हमने यहाँ पे कोई भी जो व्हिपिंग Cream होती है बेकरी में जो यूज़ होती है वो वाली Cream यूज़ नहीं कर रहे हैं। हमने नॉर्मल कुकिंग Cream यूज़ की है। और इस तरह से एक बर्तन में Cream लेंगे और उसके नीचे हम थोड़ा सा आइस लगाएंगे, जिससे कि हमको Cream को अच्छी तरह से फेंटने में मदद मिलेगी। और उसके बाद हमने इसको अच्छी तरह से फेंटना है। दोस्तों, अगर आपके पास हैंड ब्लेंडर या बीटर है तो आप उसकी मदद से भी इसको अच्छी तरह से मिक्स बीट कर सकते हो, इससे बहुत ही आसानी से बीट हो जाती है। और अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो आप इस तरह से हाथ से भी इसको विस्कर की मदद से अच्छी तरह से फेंट सकते हो। हमको इसको इतना फेंटना है कि हमारी जो Cream है बहुत ही लाइट और फ्लफी हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच से सात मिनट तक अच्छी तरह फेंटने के बाद हमारी जो Cream है बहुत ही लाइट हो चुकी है, बहुत ही हल्की हो चुकी है और इसका जो साइज़ है वो काफ़ी बढ़ चुका है। तो देखिए दोस्तों, हमारी जो Cream है अच्छी तरह तैयार हो चुकी है। इसके बाद हम एक बर्तन में Cream को लेंगे और उसमें mango की जो हमने प्यूरी की थी उसको ऐड करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो mango की प्यूरी आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हो। आपको जितना इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए आप उतना इसमें mango प्यूरी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने Cream और mango प्यूरी को उसको मिक्स कर देना है। आप देख सकते हो हमने धीरे धीरे करके इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है, जिससे कि जो Cream हमने फेंट के रखी थी वो पानी न छोड़े।
और उसके बाद हमने mango प्यूरी और Cream को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, हल्के हाथों से मिलाना है इसको, जिससे कि ये बहुत ही आसानी तरह से अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो जाए। तो आप देख सकते हो हमने दोनों चीज़ों को मिक्स करके रख लिया है और अब हम icecream को जमाने के लिए रखेंगे। तो अगर आपके पास कोई icecream का मोल्ड है तो आप उसमें इसको जमा सकते हो, नहीं तो आप इस तरह से एक कोई भी बर्तन लेके और उसमें हमने जो मिक्सर तैयार किया उसको डालेंगे। और मिक्सर को डालने के बाद दोस्तों इसको हमने अच्छी तरह से ढक्कन लगाना है। अगर आपके पास इसका ढक्कन है तो आप ढक्कन लगा सकते हो, नहीं तो इसको किसी क्लीन फिल्म की मदद से अच्छी तरह से रैप कर सकते हो, जिससे कि इसके अंदर कोई भी मॉइस्चर ना जाए और जिससे हमारी icecream में आइस क्रिस्टल नहीं जमेंगी। तो हमने इस तरह से एक क्लीन रैप का टुकड़ा लेना है और उसको icecream के ऊपर अच्छी तरह से हमने घोल के ऊपर इस तरह से लगा देना है, जिससे कि icecream के ऊपर थोड़ा सा आइस क्रिस्टल जो जम जाता है वो नहीं जमेगा और हमारी icecream बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो जाएगी। इस तरह क्लीन रैप लगाने से दोस्तों उसमें एयर जो जब हम इसको फ्रीज़र में रखेंगे तो एयर नहीं जाएगी, जिससे कि हमारे icecream के ऊपर आइस क्रिस्टल नहीं जमेगा। और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से रैप कर देंगे और रैप करने के बाद हमने इसको सात से आठ घंटे के लिए डीप फ्रिज में रख देना है जमने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारे icecream को डीप फ्रिज में आठ घंटे हो चुके हैं और आठ घंटे बाद हम इसको फ्रिज से बाहर निकालेंगे। तो आप देख सकते हो अच्छी तरह से जम चुकी है और इसके बाद हम इसका जो हमने इसको कवर किया था वो कवर निकालेंगे और इसमें चेक करेंगे कि हमारी icecream कैसी जमी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों सात से आठ घंटे तक डीप फ्रीज़र में रखने के बाद हमारी icecream बहुत ही अच्छी तरह से जम चुकी है, ये पूरी तरीके से सेट हो चुकी है। आप देख सकते हो इस तरह से हम इसको स्पून की मदद से निकालेंगे तो ये बहुत ही आसानी से इस तरह से स्पून में आ जा रही है और बहुत ही फ्लफी और टेस्टी icecream हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो ये देखिए दोस्तों हम स्कूपर की मदद से इस तरह से icecream का स्कूप निकाल लेते बहुत ही आसानी से स्कूपर में आ जा रही है। तो हमारी जो icecream है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही फ्लफी icecream बनके तैयार हो चुकी है और बहुत ही अच्छी तरीके से जम चुकी है। ये देखिए दोस्तों हमारी icecream बनके तैयार हो चुकी है। आप इस तरह से icecream बना सकते हो और इसको एंजॉय कर सकते हो। इस तरह से बना के दोस्तों अगर आप तो ये बहुत ही फ्लफी और बहुत ही सॉफ्ट icecream तैयार होगी। आप देख सकते हो बहुत ही आसानी से स्कूपर की मदद से इस तरह से निकल जा रही है और ज़्यादा हार्ड नहीं है। और इसमें तो सबसे ज़रूरी बात है दोस्तों हमने इस तरह से बनाया कि इसमें आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं जमे। ये देखिए दोस्तों हमारी icecream बनके तैयार हो चुकी है और आप भी इस तरह से इसको बना सकते हो। लास्ट में दोस्तों हम इसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट सॉस और चोको चिप्स डाल के और साथ में थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे, जिससे कि इसकी garnish अच्छी तरह से हो जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों हमारी Mango Icecream बनके तैयार हो चुकी है। इस तरह से आप इसको बड़ी आसानी से अपने घर पर बना सकते हो। तो दोस्तों कैसी लगी आपको रेसिपी? अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो ये देखिए दोस्तों हमारी Mango Icecream बनके तैयार हो चुकी है। आप इस तरह से Mango Icecream अपने घर पर बना सकते हो और इंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों आप भी इस तरह से इसको बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताना तो कैसी बनी आज की icecream. तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप icecream बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए।